नमस्तार आप देखें जिनादेश भारत दियुज और आपके शाथ मैं हूँ ममतासी तो चलिए सुरुआद करते हैं आज के कुछ खास बड़ी बिजनौर में एक कार शोरूम की वक्षोप में अचानक से आग लग गई देखते ही देखते आग ने विक्राल रूप धारंग कर लिया वक्षोप में ख़़ी पांच गारियों को आग ने अपनी चपेट में ले लिया साथी वक्षोप में पड़ा स्क्राप भी जल गया सूचना पर पहुँची दमकल विभाग की दो गाड़ियों ने काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया आग से लाखों रुपे का समान जलकर राख हो गया दरसल ये पूरा मामला बिजनौर शहर कोटवाली क्षेत्र के मेरत रोट स्थित मारूती कमपनी के शाकुम भरी आटो मूबाइल का है जहां पर सुबह लगभग आट बजे शोरूम के पिछले हिस्से में बनी वक्षोप में अचानक आग लग गई देखते ही देखते आगने कई गारियों को अपनी चपेत में ले लिया और गारियां धू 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 कर जलने लगी आग की लप्टें उची उची उठने लगी सूचना पर दमकल विभाग की दो गारियां मौके पर पहुँची और काफी मशक्त के बाद आग पर काबू पाया लेकिन तब तक पांच गारी जो वक्षोप में सर्विस के लिए आई थी और लाखों रुपे का स्क्रेपव अन्य सामान जल चुका था आग किस कारण लगी यह स्पष्ट नहीं हो पाया है कमपनी की स्टाफ ने मीडिया कर्मियों को अंदर जाने नहीं दिया इस मामले में CFO अजय कुमार शर्मा ने बताया कि लगभग 8 बजे बाइक सवार ने आकर सूचना दी कि मिरत रोड्स थित शाकुम भरी आटो मोबाइल मारुती शोरूम की वक्षोप में आग लगी है तक कार दो फायर टेंडर मौके पर पहुँचे और आग पर काबू पाया पांच गाडियां जली हैं साथ ही पास में कुछ स्क्रैप था वह भी जल गया है आग से कितना नुकसान हुआ है और आग किस वज़े से लगी है इस पूरे मामले की जाज की जा रही है बहराज रोड पर मारूती शोरूम है शाकुमरी के नाम से शाकुमरी मोटर्स के नाम से इसमें जो इनकी सर्विस के लिए गाड़ियां आई हुई थी उसमें आग की सूचना अलग बाग 8 वज़े मिली थी और मोटर साइकल से सूचना देने आये थे इस सूचना पर तुरंत ही फायर टेंडर्स मौके पर पहुँचे और आग पर काबू पाया इनकी लगबग 4-5 गाड़ियां थी जो सर्विस के लिए आई हुई थी और इस क्रैप पड़ा हुआ था यह फायर सर्विस की दो गाड़ियां एक फायर टेंडर एक वाटर मिस्ट मौके पर पहुँची थी कोई जन्हानी का नुक्सान नहीं है और आग को तुरंत काबू में पालिया गया था और जो गाड़ियां भी थी वो आंसिक रूप से